नमस्कार, स्वागत है आपका the study hub में। इस वीडियो में हम article 368 के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन था वो 26 जैन 1950 को इन्फोर्स हुआ था। तब से लेके आज तक कंट्री में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आए हैं। कंट्री में जो कंडीशंस थी उस टाइम 1950 में और आज जो कंडीशंस हैं उनमें काफ़ी फ़र्क है। तो कंडीशंस के चेंज होने के साथ साथ उसी कंट्री का कॉन्स्टिट्यूशन में चेंजेस होना भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो वो जो चेंजेस होते हैं कॉन्स्टिट्यूशन में, जो अल्ट्रेशन होती है कॉन्स्टिट्यूशन में, वो उसके प्रोविजंस में होती है। हम कुछ प्रोविजंस जो हैं वो ऐड करते हैं और कुछ प्रोविजन जो हैं हम डिलीट करते हैं कॉन्स्टिट्यूशन से अकॉर्डिंग टू our need. तो अपने नीड के अकॉर्डिंग जब हम कॉन्स्टिट्यूशन में चेंजेस करते हैं, उन्हीं चेंजेस को हम क्या कहते हैं, अमेंडमेंट इन द कॉन्स्टिट्यूशन, जिसका जो प्रोसीजर है वो article 368 में बताया गया है, पार्ट 20। और ये किस में आता है, पार्ट 20 में आता है। और इट, ये क्या करता है, इंश्योर करता है check on arbitrary power of the parliament of India. कि पार्लियामेंट जो है वो article 368 में जो प्रोसीजर दिया गया है उसको ठीक से यूज़ करके अमेंडमेंट कर रही है कि नहीं कर रही है, और अगर नहीं कर रही है तो उस अमेंडमेंट को जो सुप्रीम कोर्ट होता है वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल बोल देता है। और ये जो हमने प्रोविज़न है ये बारो कहाँ से किया गया है, article 368 को हमने बारो किया है साउथ अफ्रीकन कॉन्स्टिट्यूशन से। हमारा जो पार्लियामेंट है वो किसी भी पार्ट को अमेंड कर सकता है अंडर द article 368, पर यह है कि वो बेसिक स्ट्रक्चर को इफेक्ट नहीं होना चाहिए। अब ये बेसिक स्ट्रक्चर क्या होता है, देखो जैसे कोई भी अमेंडमेंट होती है तो सुप्रीम कोर्ट डिसाइड करता है केस टू केस कि वो बेसिक स्ट्रक्चर को, बेसिक स्ट्रक्चर को, आ, मतलब बेसिक स्ट्रक्चर को डिस्टर्ब कर रहा है कि नहीं कर रहा है। अगर वो बेसिक स्ट्रक्चर को डिस्टर्ब करती है वो अमेंडमेंट, तो सुप्रीम कोर्ट उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल बोल देता है, अमेंडमेंट को उसको एक्ट नहीं बनाया जाता है, उसको सुप्रीम कोर्ट जो है अनकॉन्स्टिट्यूशनल बोल देता है। article 368 पार्ट 20 जो है वो प्रोवाइड करता है two types of amendment in the article 368। Article 368 में टू टाइप्स ऑफ अमेंडमेंट के बारे में बताया गया है। तो जो पहला है by a special majority of the parliament, इसमें दो चीज़ें जो हैं वो सेटिस्फाई होनी चाहिए। पहली चीज़ है कि जो majority of the half of the members, majority of half of the members मतलब 50% से ऊपर ऊपर मेंबर्स की जो है वो मेजोरिटी होनी चाहिए। और सेकंड थिंग है टू बाई थ्री की जो है वो मेजोरिटी होनी चाहिए टोटल स्ट्रेंथ की। ठीक है, इसको आगे डिस्कस करेंगे डिटेल में कि ये मैं क्या बोल रहा हूँ। ठीक है, तो सेकंड थिंग है कि ये दोनों तो होनी ही चाहिए, ये जो ऊपर डिस्कस की है majority of the 50% of the total seats of the parliament, और उसके बाद टू बाई थर्ड मेजोरिटी से भी वो पास होना चाहिए। और यहाँ पे और जो सेकंड चीज़ है यहाँ पे ratification of the half of the total states जो है, अगर 30 स्टेट्स हैं तो उसमें से पंद्रह की जो रेटिफिकेशन है वो होनी चाहिए। तो अगर ये दो चीज़ें होती हैं तभी जो है अमेंडमेंट की जाएगी, वरना नहीं की जाएगी। तो जैसे कि आपको बताया कुछ एरियाज हैं जहां पे फर्स्ट अप्रूव्ड होती है अमेंडमेंट पार्लियामेंट के द्वारा और फिर 50% स्टेट का रेटिफिकेशन ली जाती है सिंपल मेजोरिटी से। जब ये सब हो जाता है तो प्रेसिडेंट असेंट के लिए भेजी जाती है और वो जो अमेंडमेंट है वो एक्ट बन जाती है। अगर 50% स्टेट्स जो हैं वो अपनी रेटिफिकेशन नहीं देंगी तो अमेंडमेंट नहीं होगी। और ये 50% स्टेट्स क्यों इंक्लूड की हैं? ये तभी इंक्लूड की हैं अगर जैसे कि हमारी फेडरल polity है कि जो ताकत है सेंटर वो स्टेट के साथ भी शेयर करता है, ठीक है। तो अगर स्टेट के अकॉर्डिंग जो ताकत सेंटर स्टेट के साथ शेयर करता है अगर उसमें चेंजेस करने हैं तो उसमें 50% स्टेट्स की रेटिफिकेशन भी चाहिए। अगर ये रेटिफिकेशन मिलती है तभी फेडरल स्ट्रक्चर में चेंजेस आएंगे। अगर ये रेटिफिकेशन नहीं मिलती है 50% स्टेट्स की तो ये चेंजेस जो हैं अमेंडमेंट आगे कैरी फॉरवर्ड नहीं की जाएगी। तो article 368 के अंदर टू टाइप्स की अमेंडमेंट होती हैं, जैसे कि आपको पीछे बताया। एक होती है स्पेशल मेजोरिटी और एक होती है special majority plus 50% of the ratification of the states. और थर्ड जो चेंज, जिसको हम सिंपली बोलते हैं चेंज इन द कॉन्स्टिट्यूशन, वो बोलते हैं सिंपल मेजोरिटी से, ठीक है। तो अगर हम बोलें कि हमने अमेंडमेंट नहीं की है, सिर्फ चेंज किया है कॉन्स्टिट्यूशन को, तो वो किससे होता है? वो होता है सिंपल मेजोरिटी से। तो हम चेंज क्या करते हैं सिंपल मेजोरिटी से, उसको आगे देख लेते हैं कि अगर हमें कोई न्यू स्टेट ऐड करनी है इंडियन यूनियन में, किसी स्टेट का जो एग्जिस्टिंग स्टेट है अभी उसका नेम, एरिया, बाउंड्री में अल्ट्रेशन करनी है, salaries, allowances of the MPs, use of official language in the parliament, citizenship की टर्मिनेशन और एक्विजिशन, इसमें चेंजेस लाने हैं, election to the parliament and state legislature, union territories के लिए कोई हमें प्रोविजन लाना है या उसमें चेंजेस करने हैं, delimitation of the constituencies, change in quorum, मतलब अगर हमें लोकसभा का बिजनेस आगे कैरी करना है तो कम से कम इतने मेंबर चाहिए कि हम लोकसभा की जो बिजनेस है वो आगे कर सकें, उसमें जो बहस वगैरह जो होती है वो हम आगे उस दिन का जो बिजनेस है वो आगे चला सकते हैं। तो वो चाहिए हमें टेन परसेंट जो एम पीस हैं वो प्रेजेंट होने चाहिए, मतलब फाइव फोर्टी फाइव का अगर लेके चलें टेन परसेंट तो वो मतलब पचास के आसपास जो एम पीस हैं वो अगर प्रेजेंट होंगे तो हमारा जो लोकसभा का बिजनेस है वो आगे चल पड़ेगा, ठीक है। अगर हमें फिफ्थ शेड्यूल में चेंजेस करने हो एडमिनिस्ट्रेशन के रिलेटेड, कहाँ का शेड्यूल्ड एरियाज और शेड्यूल्ड ट्राइब्स के एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में अगर हमें उसके रिलेटेड अगर चेंजेस करने हो तो वो भी सिंपल मेजोरिटी से किए जाएंगे। सिक्स शेड्यूल में अगर चेंजेस करने हैं तो वो भी इसके administration of tribal areas, administration of tribal areas के अकॉर्डिंग अगर हमें कोई चेंज करना है तो वो भी सिंपल मेजोरिटी के रिलेटेड, सिंपल मेजोरिटी से किया जाएगा पार्लियामेंट में। तो अगर हमें अमेंडमेंट करनी है स्पेशल मेजोरिटी से तो उसमें दो चीज़ें जो हैं वो सेटिस्फाई होना ज़रूरी है, जैसे कि आपको मैंने पहले बताया था कि आगे बताऊंगा। तो अगर हमारे ये दो चीज़ें, एक two by third present and voting.
Two by third members present and voting और 50 percent of the total strength of the house. अगर total strength of the house जो है 545 है तो उसमें 50 परसेंट मतलब 273 के आसपास जो है ये लोगों की सहमति चाहिए। इससे अगर एक भी कम हुआ तो अमेंडमेंट नहीं की जाएगी। और सेकंड कंडीशन जो है टू बाई थर्ड, मतलब अगर 400 लोग प्रेजेंट हैं तो 400 का आधा हो गया, 400 को अगर हम 800 डिवाइड बाई थ्री मतलब ये आता है 266 के आसपास, ठीक है। तो एक कंडीशन ये होगी, एक हो गया two by third member present and voting. अगर 400 मेंबर प्रेजेंट है तो इट मीन्स वहाँ पे 266 मेंबर्स की सहमति चाहिए, ठीक है। तो ये दो कंडीशंस अगर सेटिस्फाई होंगी तभी अमेंडमेंट हो पाएगी स्पेशल मेजोरिटी से, अदरवाइज नहीं हो पाएगी। तो इस कैटेगरी में कुछ प्रोविजंस आते हैं जो अमेंड होते हैं स्पेशल मेजोरिटी से, जैसे कि फंडामेंटल राइट्स। इसमें हमने ऐड किया था राइट टू प्राइवेसी, जो राइट टू प्राइवेसी हमने ऐड किया था वो भी अमेंडमेंट थी फंडामेंटल राइट्स में। वही तो बोला कुछ चीज़ हम ऐड करें या डिलीट करें तो उसको हम अमेंडमेंट ही बोलते हैं। डीपीएसपी इसमें अमेंडमेंट करते हैं हम, तो इसमें भी हमें स्पेशल मेजोरिटी, ये जो दोनों चीज़ें हैं ये दोनों चीज़ें हमें सेटिस्फाई करनी होती हैं, ये दोनों चीज़ों से हमें पास करवाना पड़ता है बिल। और all parts of the constitution except first and third category. First category में वही है सिंपल मेजोरिटी वाला, और थर्ड कैटेगरी में 50% रेटिफिकेशन बाय स्टेट्स। ये चीज़ और इसको, इन दोनों को छोड़ के जो भी अमेंडमेंट होती है वो स्पेशल मेजोरिटी से होती है, और उनमें ये दो चीज़ें जो हैं वो सेटिस्फाई होनी चाहिए। Special majority with ratification by the state legislature. अगर हमें कोई फेडरल फीचर, कोई भी फेडरल फीचर जो है हमें चेंज करना है, कोई भी फेडरल फीचर अगर हमें चेंज करना है तो उस फेडरल फीचर को चेंज करने के लिए सबसे पहले जो बिल है अमेंडमेंट का वो पेश होगा पार्लियामेंट में। उसको हम टू बाई थर्ड मेजोरिटी से और 50% जो है टोटल मेजोरिटी से हम पास करेंगे, और वो पास होने के बाद वो बिल जाएगा स्टेट में। स्टेट लेजिस्लेचर में उसको सिंपल मेजोरिटी से पास किया जाएगा, स्टेट लेजिस्लेचर में उसको सिंपल मेजोरिटी से पास किया जाएगा, और फिर वो बिल जाएगा प्रेसिडेंट के एसेंट के लिए, और फिर वो बिल जो है प्रेसिडेंट के साइन के बाद एक्ट बन जाता है। तो इस कैटेगरी में क्या क्या आता है वो देख लेते हैं। इसमें आता है election to the office of the president, president के ऑफिस के election, executive power of the union and state. अगर यूनियन और स्टेट की एग्जीक्यूटिव पावर के रिलेटेड हमें चेंजेस करने हैं तो उसमें भी हमें स्टेट की रजामंदी चाहिए होती है, ठीक है। Any of the list in the seventh schedule, seventh schedule में जो लिस्ट है स्टेट लिस्ट, यूनियन लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट, ठीक है, इनमें अगर चेंजेस करने हो तब भी हमें स्टेट uh, की रजामंदी की ज़रूरत है, ठीक है। Provisions pertaining to the Supreme Court of India, high courts of India, India में जितने भी हाई कोर्ट्स हैं उसके रिलेटेड कोई चेंज करना है तो उसमें भी हमें 50% जो है स्टेट्स की रजामंदी चाहिए। High courts for union territories and representation of states in the parliament, अगर इसमें इन सब चीज़ों में अगर हमें कोई भी चेंजेस करने हैं तो उसमें 50% स्टेट की रजामंदी चाहिए, 50% स्टेट का अग्रीमेंट चाहिए।
तभी वो अमेंडमेंट हो पाएगा, नहीं तो नहीं हो पाएगा। और जो प्रोसीजर हमें article 368 के अंडर दिया गया है अमेंडमेंट करने का स्पेशल मेजोरिटी के साथ, अगर उस प्रोसीजर को भी अमेंडमेंट करना है, उस प्रोसीजर को भी अमेंड करना है, तब भी हमें 50% स्टेट की जो है वो एग्रीमेंट चाहिए, उसका रेटिफिकेशन चाहिए। These are some salient features of the amendment procedure. इसको हम फैक्ट्स के तौर पे भी ले सकते हैं, कुछ फैक्ट्स भी हैं। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने जो अमेंडमेंट की पावर दे रखी है वो दे रखी है पार्लियामेंट को। हमारा पार्लियामेंट ही हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंड कर सकता है, किसी भी स्टेट को ये पावर नहीं है कि वो कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट कर सके। ये जो अमेंडमेंट बिल है ये किसी भी हाउस में इंट्रोड्यूस हो सकता है, वो लोकसभा में भी इंट्रोड्यूस हो सकता है और राज्यसभा में भी इंट्रोड्यूस हो सकता है कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल। और इसको एक प्राइवेट मेंबर या मिनिस्टर दोनों में से कोई भी इंट्रोड्यूस कर सकता है। मिनिस्टर तो वो हो गया जिसके पास कोई मिनिस्ट्री है, और प्राइवेट मेंबर वो हो जाता है जिसके पास मिनिस्ट्री नहीं है, या तो जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर में नहीं आता है, उसको हम क्या बोलते हैं, प्राइवेट मेंबर। इस बिल को इंट्रोड्यूस करने से पहले हमें प्रायर रिकमेंडेशन जो है प्रेसिडेंट की नहीं लेनी पड़ती, जैसे कि हम मनी बिल में लेते हैं। ठीक है, मनी बिल में हम क्या करते हैं, प्रेसिडेंट की प्रायर रिकमेंडेशन लेते हैं, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल में हम प्रायर रिकमेंडेशन प्रेसिडेंट की नहीं लेते हैं। और ये नेसेसरी है इसको दोनों हाउस जो है वो सेपरेटली पास करें और कोई भी जॉइंट सिटिंग नहीं होगी। ठीक है, कोई भी जॉइंट सिटिंग नहीं होगी इसको पास करने के लिए। जो दोनों हाउसेस हैं वो उसको सेपरेटली पास करेंगे और उसमें पास करने में दो चीज़ें जो है वो सेटिस्फाई होनी चाहिए। पहली चीज़ जो है वो है 50% जो है टोटल स्ट्रेंथ ऑफ एमपीज जो है वो पास करेगी। दूसरी जो सेटिस्फाई करेगी थिंग वो है 2/3 ऑफ द majority. ये दो चीज़ें अगर सेटिस्फाई होंगी तभी अमेंडमेंट हो पाएगी, ऐसे तो नहीं हो पाएगी। उसके बाद बिल को प्रेसिडेंट के पास भेजा जाता है प्रेसिडेंट के असेंट के लिए, प्रेसिडेंट के साइन के लिए, और फिर वो बिल क्या होता है, एक्ट बन जाता है। प्रेसिडेंट इसको रिफ्यूज़ नहीं कर सकता साइन करने के लिए। ऐसा पहले होता था 1971 के पहले, तो फिर ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट हुई जिसमें ये किया गया कि वो अपना असेंट देगा ही देगा, प्रेसिडेंट जो है वो अपना असेंट देगा, उसको रिफ्यूज़ नहीं कर सकता, वीटो नहीं कर सकता। ठीक है, तो this is all about today's lecture. Thank you so much and God bless you all.